स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest adda में। दोस्तों mutual fund plan के अंदर हम पैसे को निवेश करते हैं तो हमारा एक ही टारगेट होता है कि हम पैसे को निवेश करें और अपने किसी भी टारगेट को जो हमने अपने माइंड में सेट किया है उसे हम पूरा कर सकें। लेकिन mutual fund plan के अंदर निवेश करने के लिए आपको कुछ पुराने प्लान मिल जाते हैं जिन्होंने लगातार आपको एक अच्छा रिटर्न दिया हो, और कुछ प्लान ऐसे भी होते हैं जो अभी जल्दी में आए हैं और उनके एनएवी का प्राइस भी कम है और उन fund ने रिटर्न भी अच्छा दिया है। तो अगर आप Mutual Funds में पैसे को निवेश करना चाहते हैं तो आप किस प्लान के अंदर पैसे को निवेश करेंगे? यहाँ पर दोस्तों कुछ ऐसे प्लान होते हैं जिन्होंने निवेशकों को काफी ज्यादा अट्रैक्ट किया होता है, क्योंकि उनका रिटर्न अगर आप ऑल टाइम में देखेंगे तो आपको 30-32% का मिल जाता है, या फिर कुछ नए ऐसे भी प्लान हैं जिनका रिटर्न आपको 60-62% तक भी मिल जाता है लास्ट वन ईयर में। लेकिन अभी आप जब निवेश करने के बारे में सोचते हैं तो क्या इतने हाई रिटर्न पर आपको पैसे को निवेश करना चाहिए या फिर आपको एक करेक्शन का वेट करना चाहिए? क्योंकि Mutual Funds में करेक्शन आपको जरूर मिलेंगे, चाहे से वो छह महीने में करेक्शन आए, दो महीने में या फिर चार महीने में। अभी हम दोस्तों एक बड़े करेक्शन की बात कर लें जो चार तारीख को आया था इलेक्शन के रिजल्ट वाले दिन, उसे अगर हम छोड़ दें तो इससे पहले आपको बड़ा करेक्शन 2021-22 के अंदर ही मिलता है। यानी कि लगातार मार्केट ने पिछले दो साल से रिटर्न काफी जबरदस्त दिया है और जितने भी mutual fund plan हैं वो सभी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास हैं। तो क्या यहाँ पर हमें Mutual Funds में लमसम पैसे को निवेश करना चाहिए या फिर हमें एक करेक्शन का वेट करना चाहिए? अगर हमारा टारगेट है कम पैसे निवेश करके एक बड़े fund बनाने का, तो अभी हमें करना क्या चाहिए? तो दोस्तों Mutual Fund में अगर आपके पास पैसा है और आप निवेश करना चाहते हैं तो अभी आपको कुछ ऐसे प्लान मिल जाते हैं जिसमें आप पैसे को निवेश कर सकते हैं। लेकिन इन फ्यूचर अगर आपको मार्केट में एक करेक्शन मिलता है तो दोस्तों उस टाइम आपके पास ये मौका होगा कि यहाँ पर आप इस पैसे को निकाल कर वापस से ऐसे fund के अंदर निवेश कर सकते हैं जिसके अंदर एक तगड़ा करेक्शन हो चुका हो, और वहां से अगर आप निवेश करते हैं तभी आप एक अच्छा fund बना सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा Mutual Funds के अंदर जब करेक्शन आता है तो सबसे ज्यादा अगर fund की बात करें जिनमें करेक्शन आता है वो होते हैं स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर। लेकिन अगर एक बड़ा करेक्शन होता है मार्केट के अंदर, उसके बावजूद आपको लार्ज कैप फंड्स के अंदर रिटर्न काफी अच्छा मिल जाता है और यहाँ पर करेक्शन भी काफी कम होता है। लेकिन दोस्तों क्या आपको Mutual Funds के अंदर अभी पैसे को निवेश करना चाहिए, और अगर आपको निवेश करना ही है अभी भी तो आपको किस प्लान के अंदर पैसे को डालना चाहिए? तो आज हम आपके लिए HDFC का दोस्तों एक ऐसा fund लेकर आए हैं जिसके अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। अगर मार्केट के अंदर एक करेक्शन आता है तब भी दोस्तों यहाँ पर आपके पास ये मौका होगा कि आप अपने पैसे को एवरेज कर सकते हैं, या फिर मार्केट के करेक्शन के बाद आप यहाँ से पैसे को निकाल कर ऐसे fund में निवेश कर सकते हैं जहां पर आपको एक अच्छी ग्रोथ शॉर्ट टर्म में भी मिल जाए। तो दोस्तों एक ऐसा ही fund है जिसमें अगर आप पैसे निवेश करते हैं सतासी हजार HDFC के इस fund में, तो इससे आप 2 करोड़ रुपए तक fund भी बना सकते हैं। और दोस्तों हम जिस प्लान की बात कर रहे हैं यह HDFC का Nifty 200 momentum 30 index fund direct plan growth. दोस्तों इस प्लान के अंदर अगर रिटर्न की बात की जाए तो लगातार इस fund ने रिटर्न 6.37% का दिया है। देखिए लास्ट वन मंथ की बात करें तो fund का रिटर्न 10.68% है। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें fund के करेक्शन की, जो कि चार तारीख को यहाँ पर आया था, fund में ग्यारह रुपये छियानवे पैसे के एनएवी का प्राइस था तीन जून को, जब मार्केट में तीन परसेंट का बाउंस था। लेकिन जब चार तारीख को इलेक्शन के रिजल्ट आए थे, मार्केट में साढ़े पाँच परसेंट का एक डिप था, तब यहाँ पर एनएवी का प्राइस दस रुपये अस्सी पैसे तक आ चुका था। लेकिन वापस से यहाँ पर अभी हम बात करें सत्रह तारीख तक की, तो अभी एनएवी का प्राइस आपको बारह रुपये के आसपास मिल रहा है। दोस्तों इस प्लान के अंदर अभी ईयूएम काफ़ी कम है और एनएवी का प्राइस भी अभी कम है, तो यहाँ पर आप पैसे को निवेश कर सकते हैं, क्योंकि इस fund के अंदर जैसे जैसे fund का ईयूएम बढ़ेगा वैसे वैसे आपको भी एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। लेकिन अगर आपके पास दोस्तों यहाँ पर पैसा है और आप निवेश करना चाहते हैं सतासी हज़ार रुपये, लेकिन आपको बीस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है और आप पैसे को छः साल के लिए निवेश करते हैं, तो इस सतासी हज़ार से आप दो लाख उनसठ हज़ार रुपये का fund बनाएंगे, इसमें एक लाख बहत्तर हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप बारह साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो सतासी हज़ार निवेश करके आप सात लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का fund बनाएंगे, इसमें छः लाख अठासी हज़ार का रिटर्न होगा। और दोस्तों अगर आप अट्ठारह साल तक पैसे को निवेश करते हैं इस प्लान के अंदर, तो सतासी हज़ार का निवेश करके आप सत्ताईस लाख उनासी हज़ार रुपये का fund बनाएंगे, इसमें छब्बीस लाख बानवे हज़ार का रिटर्न होगा। और दोस्तों अगर आप चौबीस साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप सतासी हज़ार का निवेश करके उनहत्तर लाख सोलह हज़ार रुपये का fund बनाएंगे, इसमें अड़सठ लाख उनतीस हज़ार का रिटर्न होगा। और दोस्तों अगर आप तीस साल की बात करते हैं तो सतासी हज़ार रुपये का निवेश करके आप दो करोड़ छह लाख रुपये का fund बनाएंगे, इसमें दो करोड़ पाँच लाख रुपये का रिटर्न आपको मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर हम HDFC के इस प्लान की बात करते हैं और अगर हम होल्डिंग चेक करें तो यहाँ पर दोस्तों कुल मिलाकर ये तीस कंपनी है जिनके अंदर पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों ये एक से एक दिग्गज कंपनी है। निफ्टी के अंदर 200 इंडेक्स में लिस्ट है कंपनी और इन सभी कंपनियों ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दी है पिछले कुछ सालों में। अगर इसमें टॉप होल्डिंग की बात की जाए तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, दोस्तों यहाँ पर ये कंपनी डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड है और दोस्तों पिछले एक साल में डिफेंस सेक्टर की जितनी भी कंपनीज हैं उन्होंने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है और डिफेंस सेक्टर के इस स्टॉक में भी यहाँ पर आपको 200 से 300 परसेंट का रिटर्न पिछले एक डेढ़ साल के अंदर ही मिला है। और दोस्तों fund का ज़्यादातर यानी कि करीब सात परसेंट पैसा इसी स्टॉक में निवेश किया गया है। इसके अलावा Trent, Bajaj auto, coal India, Bharat electronics, ये भी दोस्तों एक बेहतरीन कंपनी है। बीईएल जो कि गवर्नमेंट की कंपनी है और इस स्टॉक ने भी काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है पिछले कुछ सालों में। टाटा मोटर्स की हम बात करें, REC limited, power finance corporation या फिर एनटीपीसी, यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर ये एक से एक बेहतरीन दिग्गज कंपनी है जिसमें fund के ज़्यादातर पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों इन सभी कंपनियों में काफ़ी शानदार आपको ग्रोथ भी मिली है। fund के एनएवी का प्राइस अभी बारह रुपये चौदह पैसे है, यानी लमसम अगर आप पैसा निवेश करते हैं तो आपको इसी प्राइस के हिसाब से यूनिट अलॉट की जाएंगे। fund साइज की बात करें तो करीब 600 करोड़ रुपए इस fund का यूएम है, यानी कि दोस्तों अभी fund का यूएम काफ़ी कम है और जिस fund का यूएम कम होता है, अगर हम उसमें पैसे निवेश करते हैं तो दोस्तों fund का जैसे जैसे यूएम बढ़ता है वैसे वैसे हमें भी एक शानदार ग्रोथ मिल जाती है, क्योंकि पोर्टफोलियो बड़ा होने से स्टॉक के अंदर एक अच्छा रिटर्न भी हमें मिल जाता है, जबकि fund के अंदर लमसम में आप पाँच हज़ार रुपये तक निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं दोस्तों सेक्टर वाइज, तो सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो fund का ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर निवेश किया गया है। और दोस्तों ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर आपको आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। इसे अगर आप देखना चाहते हैं तो इस बात से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Mutual Funds के अंदर जितनी भी बड़ी एमसी होती हैं वो तभी fund लेकर आती हैं जब उन्हें दिखता है कि पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। इसी तरह एसपी ऑटोमोटिव fund भी अभी आया है, उसे आप देख सकते हैं, या फिर कुछ और भी fund आने वाले हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर से रिलेटेड। तो यानी कि यहाँ पर इस सेक्टर में आपको आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। इसके अलावा कैपिटल गुड सेक्टर के अंदर भी fund का ज़्यादातर पैसा निवेश किया गया है। Health care sector, financial sector, energy और कंस्ट्रक्शन में भी पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों fund का एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा ये काफी कम, सिर्फ 0.40% है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एग्जिट लोड नील है जिसकी हम बात कर रहे थे, यानी कि यहाँ पर अभी मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, लेकिन आप पैसे को निवेश करते हैं और आने वाले टाइम में आपको 2-3 या 4 महीने के अंदर एक बड़ा करेक्शन मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होगा, आप इस fund से एग्जिट कर लें और आपको कोई भी एग्जिट लोड चार्ज देना नहीं होगा। और वापस से जब करेक्शन आ चुका हो तो आप किसी ऐसे fund में पैसे को निवेश कर सकते हैं जहां पर आपको एक अच्छा रिटर्न शॉर्ट टर्म में भी मिल सकता है, स्मॉल कैप या फिर मिड कैप के अंदर। जबकि अगर आप लॉन्ग टाइम पैसा निवेश करते हैं, एक साल के बाद 1 लाख से ज्यादा आपको प्रॉफिट हो जाता है तो आपको सिर्फ 10% का ही टैक्स देना होता है एल टी सी जी। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं HDFC MC की, तो देश की ये दिग्गज एमसी है। यहाँ पर करीब 7 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का यूएम है। HDFC MC का टोटल एसेट के हिसाब से रैंक भी सेकंड नंबर पर है। तो दोस्तों Mutual Funds के अंदर जब मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास हो तो हमें ऐसे fund के अंदर पैसे को निवेश करना चाहिए जहां पर एग्जिट लोड भी ना हो और रिटर्न भी आपको एक स्टेबल मिल जाए। और मार्केट के अंदर अगर एक बड़ा करेक्शन भी आता है तो पोर्टफोलियो में ऐसी कंपनी होनी चाहिए जिनमें आपको एक बड़ा करेक्शन ना मिले, बल्कि आप fund के अंदर एग्जिट करके भी एक अच्छा fund बना सकें। तो दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।